अ यह हरो व्हेल वॉल्कम टेमाई जो इने हो जो ह्ता अ गश्योंक आख वारे में तो आँगे बाथ करने वेक्टा कूलेशूनुक्री वीडियो इन जिकाती सलो वीडियो सब्सक्राइब मा है और यहिंग प्रेसे ले pró próbaum का मतलब होता है appropriate यानि proper ठीक है जैसे मने एक्जामपल लिखा हो you will look stunning tonight because the red dress is opposite for your complexion ठीक है अपोसित का मतलब होता है perfect या proper ठीक है opposite होता है opposite का मतलब क्योंता इन front of your contrary ठीक है opposite side की तरह भी यूज किया जाता है ठीक है यह से हो मेरे opposite में खड़ा है मतलब मेरे सामने खड़ा है contrary का मतलब होता है जब किसी में मद्वेद होता है तो हम opposite का यूज करते हैं जैसे एक्जामपल लिए यार और अपोसित टीम ठीक है I stood on the opposite side okay तो बोलने में दोनों सेम है लेकिन मीनिक दोनों का क्या है अलग है तो इसी को हम क्या भूलते हैं वर्ट कंफिज्ट हैं मिस्यूस्ट कभी-kभी एप ऊजिए कि यूज कर लेते हैं आप ऊजिए आप ऊजिशे कर लेता है तो दोनों क्या है different है opposite का मतलब का मतलब contrary या in front of ठीक है उसके पाद आपन और त्युक्त प्रिटिए थी के अमेंड का मतलब इस चीज को इंपरूव करना इमेंड का मतलब पता है तुम्रूब था इंपर इस ठीक है इमेंड का मतलब थे रूफ था इम पूर्टिए असुद्धियों को निकाल देना इसका एक्जामपल दन्यु वर्जन फिट्स भूख व having no moral sense GU stealing from the poor is an example of an i måure action जैसे कि कि गड़ी बाद में से कोई चीज़ चुटा रहें एक तो वह पूर है और उसके बाद हम उसके कोई चिछ चुटा ले स्टूरा लें तो यह क्या अइक क्या होता है कि हमें मॉरल सेंस नहीं होता है ठीक है हमें मॉरल्टी नहीं पता होती है लेकिन इमॉरल में क्या होता है कि हमें मॉरल्टी पता होने के बाद भी हम वो काम करते हैं तो उसको क्या बोलते हैं ठीक है अगला क्या एंटीक्स का मतलब होता है ट्रिक्स यानि किसी को ह पसाने के लिए जो हरकत की जाते हैं उसे हम क्या बोलता है एंक होती है तो जैसे के दर लार्ज रूम एंटीक फरनीचर टिक है जैसे जो पुराने जमानी की चीज़ें उनको हम बोलता है एंटीक्स तो यह दोरों में अंतर होता है अप्रेज का मतलब होता है किसी की quality का मुल्यांकन करना ठीक है assess the quality ठीक है किसी चीज़ का मुल्यांकन करना उसे हम क्या बोलते हैं अगला है अप्राइज का मतलब होता है किसी को inform करना ठीक है तैसे I schedule a meeting for the afternoon to apprise my boss of the project status ठीक है आप्राइज का मतलब क्या होता है इनफार्म करना और अप्रेज का मतलब होता है किसी का मुल्यांकन करना इस टीक है panon प्रैयोजन का मतलब कि यह पर इस चीज़ का अपना चेर्श रूप से ग्यान देना उसे क्या बोलते हैं अगला बिसाइट और है विसाइट विसाइट का मतल ता बाइद साइड ऑफ यानिक किसी हमारे कोई चीज़ बागर में Чुछ्छ में ते पिसाइड बोलते हैं और उस चीज के अलावा जब कोई चीज होती हैं क्या होते हैं तो प्लेस के तरह यूज कि चाता है यानि ये घृट है इलावा यानि बिसाइट आ या किसी भी इन से गोभरोटर से यह सकता है और एक विसे भी इन से गोभर्मन्न है वह सकता है उसको हुआ ओड़े वोका भी का मतलब होता है हमारे खुद का सब्सक्राइब होगता है कि अधिके इस को हम क्या बोलते हैं तो यह को रिमोविंग आप पर दलिन हांज इन न को डोड को कमता है तूर से फूर एषेट बॉना बोलते है एसे जिस में ने टेन या फिर ब्राइड उल्रेस होते हैं तो यह सब क्या हृते है जो दूल्हाय रूलन से शोकष्ट होते हैं जो घीट्र पेडिड ग्रूम से बाइडर होते हैं अगला है बैनफिशाम बैनेफिशाली का मतलब होगा जो उस in the insurance company pays the amount of the death benefit to the beneficiary of the policy कि बएनिफसरी मतलब जिसको वो लाव मिलता है ठीक है और मैंने effect और effect का अंतर बता है, effect क्या होता है? परिडाम होता है और affect का मतलब क्या होता है? प्रभाव होता है ठीक है? अगला है बोर, बोर का मतलब पिग यानि सूर से रिलेटर होता है बोर और बोर एक होता है इसका मतलब होता है इसका मतलब होता है इसका है बियर का फूल फॉल फॉर्म है इसका मतलब होता है सहन करना टॉलरेट करना इसका मतलब होता है सहन करना इसका मतलब होता है इसका like the video, hit the like button and don't forget to subscribe my channel